Hello friends, welcome to my channel cooking with Riddhima. आज मैं बिल्कुल ही अलग तरीके से ये दाल बनाने जा रही हूँ। मुझे पता है कि आपको ये दाल बहुत पसंद आने वाली है क्योंकि इसका टेस्ट बिल्कुल अलग है और मैं इसे बिल्कुल अलग तरीके से बना रही हूँ।
मैं नहीं करा जल्दी, मैं नहीं करा जल्दी।
उसके लिए मैं 2 टमाटर ले रही हूँ जिसको मैंने बीच में से 2 चीरे लगाए हैं, और मैं 2 ही प्याज ले रही हूँ जिसको उन्हें भी मैंने बीच में से 2 चीरे लगा दिए हैं। उसके बाद 4 से 5 मैं हरी मिर्च ले रही हूँ, 2 लाल मिर्च और एक बड़ी कटोरी ये अरहर की दाल है। इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है।
एक चम्मच भर के नमक,
वॉश करने के बाद ही मैंने इसे कुकर में ऐड किया है। अब 1 चम्मच नमक डालेंगे, 1 चम्मच हल्दी।
एक चम्मच हल्दी
नमक स्वाद अनुसार डालना है, अगर कम होता है तो हम बाद में डाल सकते हैं। थोड़ा सा हींग डालेंगे। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे।
डालेंगे क्योंकि अरहर की दाल
मैंने 1 मग पानी ऐड किया है क्योंकि मेरी बड़ी कटोरी दाल है तो पानी कम नहीं होना चाहिए, क्योंकि पानी अच्छे से होगा दाल में, दाल तभी अच्छे से फूलती है।
ज़्यादा
उसके बाद हम इसे कुकर को बंद कर देंगे और इसे कम गैस पर एक सीटी लगाएंगे तो हम साथ साथ खोल देंगे उसे। अगर तेज़ गैस पर एक सीटी लगाते हैं तो हम उसे थोड़ी देर के लिए बंद रहने देंगे। अब इतने हमारी दाल कुकर में सीटी आती है तो हम अपने चावलों को धुल लेते हैं। चावल धुलने के बाद हम एक कुकर लेंगे, उसमें थोड़ा सा ऑयल ऐड करेंगे। अब ये मैं शादी वाले जो चावल होते हैं उसी तरीके से मैं इन चावलों को छोंक रही हूँ। मैंने एक तेज़ पत्ता लिया है और इसके बाद मैं आधा चम्मच जीरा डाल रही हूँ, उसे अच्छे से भून लेंगे। जीरा भूनने के बाद मैं एक बड़ी इलायची डाल रही हूँ, एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा लिया है मैंने, और उसके बाद 4 से 5 लौंग लेने के बाद 3 से 4 मैंने काली मिर्च ऐड करी है। और अब जो मैंने चावलों को वॉश किया था उसको मैंने कुकर में ऐड कर दिया है।
अब हम इसमें पानी डालें
और उसके बाद मैंने 4 गिलास पानी लिया है, क्योंकि मैंने 2 गिलास चावल लिए थे इसीलिए मैंने 4 गिलास पानी लिया है, क्योंकि पानी चावलों का डबल होता है तभी चावल अच्छे से फूलते हैं। और इसी टाइम पे हम आधी चम्मच से भी कम थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना है हमें चावलों में, इससे टेस्ट क्या है बहुत ही अच्छा आता है।
देंगे,
तो कुकर को बंद कर देंगे और कम गैस पर एक सीटी देंगे।
कम गैस पर एक सीटी दें।
इधर हमारी दाल में सीटी आ चुकी है। अब हमने जो टमाटर और प्याज इसमें ऐड किए थे उन्हें निकाल लेंगे। हमारी दाल अच्छे से कुक हो चुकी है। मैं इसमें ज़्यादा घोटा नहीं लगाऊंगी क्योंकि अगर हम इस दाल को ज़्यादा चलाएंगे तो वो घुट जाती है। अब हमने जो ये टमाटर और प्याज लिए थे उन्हें हम जार में ऐड कर लेंगे और इसे बिना पानी के ही पीस लेंगे।
उसके बाद अब हम एक पैन लेंगे, उसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, एक छोटा चमचे के अराउंड। तेल गरम करने के बाद ही हम उसमें एक तेज़ पत्ता ऐड करेंगे। जब तेल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नॉर्मल रहना चाहिए उसका टेम्परेचर। और 2 लौंग डालेंगे, 2 हरी इलायची ऐड करेंगे, उन्हें अच्छे से भून लेंगे। 2-3 लौंग ऐड करेंगे। और अब हम इसमें 1 चम्मच के अराउंड हम इसमें धनिया जीरा डाल रहे हैं। जीरे के बाद हमने चॉप किया हुआ गार्लिक ऐड करेंगे। मैंने गार्लिक को पीसा नहीं है, चॉप किया है, क्योंकि इससे फ्लेवर बहुत ही डिफरेंट होता है। अब हमने जो प्यूरी बनाई थी टमाटर और प्याज की, उसको भी हम इसमें ऐड कर लेंगे और थोड़ा सा कद्दूकस किया हुआ अदरक ऐड करेंगे। 2 चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और अब हम थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे। उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब तक वो इसे तब तक भूनेंगे जब तक वो घी ना छोड़ने लगे। अब हमारा देखो पेस्ट तैयार है। मैंने इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड किया था क्योंकि दाल थोड़ी सी टाइट लग रही थी, तो मैंने हल्का सा, क्योंकि ये दाल ठंडी होने के बाद भी टाइट होती है, तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड किया था। और ये अच्छे से देखो हो चुकी है हमारी दाल, अच्छे से बन चुकी है। देखिए मेरी दाल बिल्कुल अलग अलग है। अब पैन हम दोबारा से वही पैन लिया है मैंने, उसमें थोड़ा सा ऑयल लेंगे और सरसों का तड़का लगाएंगे। उसके बाद उसमें थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च डालेंगे और उसे भी हम ऊपर से दाल के ऊपर से गार्निश कर लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है। और हरे धनिए से उसको गार्निश करेंगे दाल को, और एक ऊपर से एक लाल मिर्च रखेंगे।
मैं नहीं कर रहा था, मैं नहीं करा जल्दी।
और इसे अब मेहमानों को आप सर्व करिए, क्यों ना मेहमान भी हैरान रह जाएं। दाल का कलर तो क्या, ये बहुत ही टेस्टी लगती है और इससे चावलों के साथ सर्व गर्मा गर्म।